Welcome friends, आज के इस video में आपको हम बताएंगे thyroxine sodium tablet के बारे में। दोस्तों thyroxine sodium tablet के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे हम, जैसे कि भाई ये thyroxine क्या है, कैसे काम करता है, मेडिकल स्टोर पे इसकी टैबलेट आपको किस नेम से मिल जाती हैं, इसके uses क्या क्या हैं, डिटेल में चर्चा करेंगे, और इस टैबलेट को कैसे लेना है, यानी कि लेने का सही तरीका क्या है, डोज कितना चलाया जाता है, इसके साइड इफेक्ट क्या आते हैं, और दोस्तों आपको बताएंगे कि भाई ये टैबलेट क्या जो है गर्भवती महिलाएं और जो महिलाएं बच्चों को दूध पिलाती हैं वो भी ले सकती हैं। तो पूरी जानकारी पाने के लिए इस video को कंप्लीट देखना है। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई ये जो thyroxine है ये आखिरकार है क्या। तो दोस्तों अगर हम बात करें thyroxine की तो ये एक जो है थायराइड ग्लैंड का हार्मोन है, यानी कि जो thyroxine है ये कहां बनता है, आपकी थायराइड ग्लैंड में बनता है। कभी कदार क्या होता है कि आपके थायराइड से जुड़ी प्रॉब्लम के कारण जो है ये thyroxine जो हार्मोन है ये नहीं बन पाता है, इसलिए भाई ये जो thyroxine tablet है ये बाहर से पेशेंट को दी जाती है। अब बात करें दोस्तों thyroxine हार्मोन के बारे में तो ये क्या करता है, आपका जो मेटाबॉलिक है उसको जो है इंक्रीज करने का काम करता है। साथ ही साथ दोस्तों आपके ग्रोथ और डेवलपमेंट में काफी ज्यादा हेल्प करता है। तो भाई अगर जो है ये thyroxine हार्मोन किसी कारणवश नहीं बनता है तो आपके कई सारी प्रॉब्लम्स आने लगती हैं, अभी video में आगे डिस्कस करेंगे। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई ये जो thyroxine tablet है ये मेडिकल स्टोर पे आपको किन नामों से मिल जाती है। तो दोस्तों आ, ये वैसे तो बहुत सारे ब्रांड नेम से मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल है, लेकिन जो इसकी सबसे ज़्यादा पॉपुलर टैबलेट है उसमें दोस्तों thyronorm tablet इसकी आती है, कई सारी जो है स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। जैसे कि दोस्तों 12.5 माइक्रोग्राम में इसकी टैबलेट आती है, ठीक है दोस्तों, 25 माइक्रोग्राम की टैबलेट, साथ ही साथ 37.5 माइक्रोग्राम, इसके अलावा 50 माइक्रोग्राम दोस्तों, 62.5 माइक्रोग्राम और 75 माइक्रोग्राम, इसके अलावा भी कई सारे जो है स्ट्रेंथ में ये टैबलेट अवेलेबल है। अगर दोस्तों इस नेम से ये टैबलेट आपको मेडिकल स्टोर पे नहीं मिलती है तो इसकी जगह पे जो है इसका दूसरा आप पॉपुलर ब्रांड नेम है जो कि है Thyrox tablet, वो भी बाई कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई ये जो thyroxine tablet है भाई इसके उपयोग क्या-क्या हैं। तो दोस्तों इसका मुख्य एक ही उपयोग है जो कि है हाइपोथायरॉयडिज्म, यानी कि भाई जिन लोगों में जो है thyroxine हार्मोन की कमी हो जाती है उनके शरीर में, तो उस कंडीशन में दोस्तों जो है ये टैबलेट डॉक्टर जो है उन्हें बाहर से लेने की सलाह देते हैं। अगर दोस्तों बात करें भाई जो है ये हाइपोथायरॉयडिज्म जो है इसके लक्षण क्या-क्या आपको दिखाई दे सकते हैं, तो दोस्तों अगर किसी के मान लीजिए कि हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाता है तो उसके शरीर में बहुत ज़्यादा थकान बनी रहना, उसका वजन बढ़ना, ये इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लक्षण है। साथ ही साथ दोस्तों डिप्रेस्ड होना, यानी कि डिप्रेशन का शिकार हो जाना। साथ ही साथ दोस्तों पेशेंट के जो है कॉन्स्टिपेशन होना, इसके अलावा ठंड वगैरह से जो है सेंसिटिविटी होना, ये इसके जो है लक्षण हैं। इसके अलावा भी कई सारे लक्षण हैं, मैंने मुख्य लक्षण आपको इसके बता दिए हाइपोथायरॉयडिज्म के। दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई इस टैबलेट को उपयोग कैसे करना है और इसका डोज कितना चलाया जाता है। तो दोस्तों इस टैबलेट को मुख्यतया जो है डॉक्टर सुबह यानी कि मॉर्निंग में लेने की सलाह देते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको याद रखना है कि ये टैबलेट लेने से एक घंटे पहले या फिर लेने के जो है दो घंटे बाद कुछ भी आपको नहीं खाना पीना है, यानी कि नाश्ता भी नहीं करना है। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि भाई ये जो टैबलेट है कितने दिनों तक पेशेंट को दी जाती है जिससे उसे रिलीफ मिलता है। तो दोस्तों थोड़े लंबे समय तक ये टैबलेट चलती है, जैसे कि 6 से 8 सप्ताह जब व्यक्ति इस टैबलेट को लगातार उपयोग करते हैं तो उन्हें इस टैबलेट का पूरा फायदा देखने को मिलता है। अब आपको बताते हैं डोज कितना लेना है। तो दोस्तों डोज आपकी कंडीशन पे डिपेंड करता है, इसलिए इस टैबलेट को अपने आप से तो बिल्कुल भी उपयोग नहीं करना है, क्योंकि पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए भाई इसका डोज डिसाइड किया जाता है। अब आपको बताते हैं इसके साइड इफेक्ट क्या-क्या आ सकते हैं। तो इसमें साइड इफेक्ट भी देखे गए हैं, जैसे कि पेशेंट को वॉमिटिंग लगना, एंजाइटी मतलब चिंता तनाव की समस्या हो जाना, डायरिया की समस्या हो जाना, वेट लॉस होना, आपका वजन घट सकता है, साथ ही साथ दोस्तों नर्वसनेस होना या फिर ऐसा लगना कि भाई जो है रेस्टलेसनेस फील होना, यानी कि थकान जैसी महसूस होना, ये इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं। इसके अलावा भी दोस्तों इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसलिए कोई भी आपको इसका साइड इफेक्ट दिखाई देता है तो घबराना नहीं है, इस टैबलेट को नहीं लेना है और साथ ही साथ आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है ताकि इसकी जगह पे आपको कोई दूसरी बेहतर दवाई रिकमेंड कर सकें। अब बात करते हैं कि क्या भाई इस टैबलेट को प्रेग्नेंट वुमेन और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स भी ले सकती हैं। तो हाँ दोस्तों, डॉक्टर की सलाह के अनुसार जो है ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स और जो है प्रेग्नेंट वुमेन इस टैबलेट को ले सकती हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आपको याद रखना है अगर आपको इस दवाई से एलर्जी है तब इस दवाई का उपयोग नहीं करना है। साथ ही साथ दोस्तों लीवर और किडनी से संबंधित बीमारी होने पर हमेशा आप अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ही इस दवाई का उपयोग करें। तो दोस्तों यही था आज का video thyroxine sodium tablet के ऊपर। video कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही भैया जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी नॉलेजेबल video देखने के लिए। मिलेंगे आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।